सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमश्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ चेक्टॉक्स की गुरुफिश एपिसोड में और लेके आयो आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्नियूज तो चलिए शुरू करते हैं दूसरों पहला अपडेट है वो है पैट्रिया के लिए और दूस्तों बोले तो एक नहीं टाइप का रेंसमवेर वना क्राइ की तरह है और यहां पर दोस्तों यह है इस बार एक वाइपर एक दोस्तों यह आएगा वाइपर चला रहे आपके computer में आपके data कर देगा delete अगर आप ransom दे भी देंगे 300 dollars की तो भी आपने data को recover नहीं कर पाएंगे हालनकि फिलाल दोस्तों यह इंडिया भी तो इतना तेजी से नहीं फैल रहा है बहुती कम इसका impact है यूरोप में बहुती तेजी से फैल रहा है लेकिन भाई अपने data को बचा के रखो यही मेरी सला है multiple copies बना लो, multiple backups ले लो वरना क्या पता आपके कब वो जो favorite profile photo है वो हुझा है डिलीट आपके computer से दोस्तों अगला update निकल के आता है वो है एक ऐसे phone के लिए जहां पर battery है ही नहीं मतलब हमको battery के ज़रुत है ही नहीं दोस्तों because यहां पर जो phone है वो जो अपनी पूरी power जो इसको चाहिए on होने के लिए काम करने के लिए वो ले रहा है radio waves के थुरू यहां पर दोस्तों एक prototype जो इसको develop किया गया है हाला कि यह आपका कुछ android वाला नहीं है ऐसा नहीं कि आपको बहुत है यहां पर आप heavy काम कर पाएंगे यह एक basic phone है यहां पर LED light वगर है और आपका normal keypad है लेकिन इसका एक advanced version भी बनने वाला है जहां पर दोस्तों एक वाला screen का मतलब ऐसे components जो कम से कम पहली बाद तो power consume करते हैं उसके अलावा दोस्तों यहां पर आप जो पूरी power ले रहे है वो ले रहे हैं हवा के तुरू wearlessly आपको battery चाहिए ही नहीं concept काफी कमाल का है देखते हैं कि reality में कब तक convert हो जाता है उसनों अगला update निकल के आता है वो है NASA के तरफ से और NASA यह कहता है कि भाई हमारा जो international space station है उस पे हम रखते हैं बिल्कुल penny नजर कि भाई वहाँ पर क्या चल रहा है क्या पूरा महोल है क्या वहाँ पर कैसा atmosphere है basically यहाँ पर पानी जो अंदर consume होता है उससे लेके जो bacteria levels वगर है उनको देखने के बाद में कि भाई ऐसा नहीं है कि आज वो सही है लेकिन कल को ऐसा नहों कि वहाँ पर रहने लाइक ना बने तो इसको लेकर दोस्तों NASA काफी serious है और काम कर रहा है अपने ISS की एकदम security के बर first class तरीके से इंडिया भी मैं पूरी उम्मीद करता हूँ हम सभी यह सोचते हैं बहुत ही जल्दी एक space station अपना हवा में अकाश में अंतरिक्ष में सेट अप कर लेगा तो अगला update निकल के आता है वो है whatsapp की तरफ से और यहाँ पर यहाँ भी देखो होता क्या है कि whatsapp में हैं बहुत सारी emojis आपको तब मालूम भी नहीं है कितना सारी emojis हैं तरह तरह की हैं कहां कहां पर अंदर कहीं छुपी हुई है तो अब आप basically उनको search कर सकते हैं अगर आपको for example एक हाथ वाली emojis यह हाथ हिलाते वे थमजब दिखाते वे ताली बजाते वे कुछ भी है तो वो बस आप यहाँ पे type कीजिए initial words और आपको उसकी जो मिलती जूलती emoji है वो सामने दिख जाएगी यह हाला कि आप बहुत सारे keyboard apps में कर सकते हैं अभी आ गया है whatsapp में inbuilt और यह आपको मिलेगा whatsapp के latest beta में और आगे चलके इस सभी users के लिए सामने निकलके आ जाएगा दूसरो अगला update निकल के आता है वो है 9-9 Nokia की तरफ से और यहाँ पर दूस्तों Nokia ने 9 कर दिया शायद Nokia 9 को बहुत उसकी तो बात होती नहीं और यहाँ पर दूस्ते सामने लीक हुआ है phone जो है एकदम basic phone अब यह Nokia 33 दस तो यार ठीक है एक iconic device था वो एक अलग concept है लेकिन यहाँ पर यह बिल्कुल दोस्तों एक feature phone है और अब यह किस काम के लिए क्यों launch कर रहा है समझने जाथा यहाँ तो complete line up develop करना हो सकता है वो अलग बात है लेकिन यार flagship phone किदर है आपके उसमें इतना time लगा रहे है ऐसे phone को आप लेके आ रहे हो हाला कि यह भी कुछ leak हुआ है अभी हाला कि market में अभी आया नहीं है दिखते है पहले क्या आता है Nokia का और क्या वो कुछ कमाल धूम मचाए तब तो मजा भी आया है दोस्तों अगला update निकल के आता है वो है आपके लिए थोड़ी सी good थोड़ी सी bad news यह दोस्तों Reliance Jio और Xiaomi की तरफ से अगर आपके पास में Xiaomi का कोई भी फोन है basically Redmi 2, Redmi 2 Prime, Redmi Note 4G, Redmi Note 4G Prime, Redmi Note 3, Mi 5, Mi Max, Mi Max Prime, Redmi 3S, 3S Plus, Redmi 3S Prime, Note 4, 4A, Redmi 4 यहां पे दोस्तों सभी हम आपको मिल जाएगा 30 GB का additional data Reliance Jio के साथ में लेकिन यह तभी मिलेगा अगर आपने Jio का SIM यूज करना स्टार्ट किया है इस फोन में 15 जून के बाद में ही अगर आप existing Jio user है तो आप इसको भूल जाओ वरना दोस्तों के आप कोई भी रिचार्ज कराएंगे 309 रुपई या फिर उससे ज्यादा का तो आपको 6 बार benefit मिलेगा जहां पे आपको हर बार 55 GBX टारेटर मिलेगा जो validity है वो खतम हो रही है 31 मार्च 2018 को नया नया phone लिया Xiaomi का नया नया sim लिया Jio का तो लगा लो उसके इंदर और बाद में नाचो दोस्तों अगला update निकल के आता है वो है बिसकली इसी पेट्या ransomware के लिए और दोस्तों इंडिया में जो इसका impact है वो बहुत ही कम हुआ है बिसकली ये 7th number पे आता है दोस्तों बना globally अगर आप दिखते है तो बाकी बहुत सरे इसी countries है जहां में बहुत बड़े scale पे जो है ये attack जो है हो पा रहा है इंडिया में in fact WannaCry का भी जो impact था वो इतना ज्यादा नहीं था तो ऐसे में पेटिया जो है वो भी कुछ ऐसा ही है हाला कि हमारी इंडिया में population कितनी है मतलब कितने computer users वगर है न उससे इसका हमको size बड़ा लगता है कि अगर आगरा बात करते है normal percentage business की तो इंडिया इसमें list में इतना ओपर नहीं निकल के आता है बस अपने system को यार फुल पूफ रखो मतलब यह बार बार बोलने वाली बात है लेकिन यहाँ पर आज की दो दोस्तों जो आपका data है जो आपका computer है जो आप internet से जोड़के बैठे हो आज वो बहुत ही एक important asset है आपका और आपको उसकी security के लिए बहुत कुछ काम अच्छे अच्छे करने पड़ेंगे तो अगला update निकल के आता है वो है Ola और Uber की तरफ से अनलेस आप इनकी ले लो वो प्राइम मेंबर्शिप सेलेक्ट वगरे जो भी होता है तो यहाँ पर एक डेली कोट का दोस्तों है इसकी hearing है वो होने वाली है बहुत ही जल्दी अब यार आप किसमें comfortable मतलब वह तीन पर यह वाला जो चलता है auto traditional जहाँ पर auto वाले के बार मना सिन यहाँ पर एक हमारे NGO है उन्होंने 91,000 क्रोड रुपे की डिमांड की है इन कंपनी से जो उन्होंने ज्यादा ज्यादा करकर के लूट मिचा रखे लेकिन लूट के है बिजनस है इनका यह भी तो पैसा कमाएंगे अगला अपडेट है वो निकल कहता है iPhone 8 के लिए और 8 जो है यह दुस्तों आने वाला है एकदम हो गया है सच कंप्लीट साबित यहाँ पर आपको सामय दूस्तों मिल जाएगा यहाँ पे एक मतलब ऐसा कमाल का स्क्रीन ना जो मतलब Apple ही कर सकता है basically और बतलब kidney आपकी एक दो जितनी भी है आप बस अपनी तयारी पूरी कर लो और यह जो है इसमें उस तो मिल लगा आपको complete bezel-less design जो dual rear cameras है वो भी confirm हो गए है और यहाँ पर जो phone है वो थोड़ा सब थिक होगा iPhone 7 और 7 Plus से और इसके अलावा बात यह भी है कि fingerprint scanner कहां जाएगा वो अभी भी देखने वाली बात है विकॉज आपको पीछे भी नहीं दिख रहा है आगे भी नहीं दिख रहा है तो यह power button के उपर है या फिर है यह screen में वो देखते हैं जब आएगा iPhone 8 उस टाइम पर क्या Apple आपको announce करके बता देगा अगला update निकल के आता है वो है Motorola के upcoming device Motorola Moto Z2 के लिए यह एक बार leak हुआ है GFX Bench में जहां पर आपको देखने को मलता है इस phone के दर मिलेगी 5.5 इंजिर के quiet SG screen जो RAM है वो है होगी 4GB और जो processor है वो है Snapdragon 835 अब Z2 प्ले पहले आ गया Z2 अभी आएगा और यह शायद काफी slim होगा और Moto Mods का support आपको मिली जाएगा लेकिन exactly dates क्या है वो देखते हैं और Motorola एक event प्लान कर रहा है जुलाई में बहुत ही जल्दी शायद वो Moto Z2 के लिए हो इंडिया में अगला update निकल के आता है वो है ISRO के लिए हमारे लिए बहुत ही proud moment है और यहाँ पर दोस्तों G717 और यहाँ पर यहाँ पर यह अपनी series की तीसरी सटलाइट है जिसको दो मुने में लाँच कर दिया गया पहले G79 थी फिर G719 थी और दोस्तों यह हो गया G717 तो ऐसे में जो combination network है अपना complete destroy दार जो बनाया जा रहा है वो काफी अच्छी बात है और यहाँ पर ना सिर्फ हम दोस्तों और जो बाकी Asian countries है पाकिस्तानों कभी कोई benefit नहीं मिलता है हमारे तरब से बहुत अच्छी बात है उसके लाँ पर नेपाल है भूटान है बंगादेश श्रिलंका बगर है उन सबी को हम benefit दे रहे हैं और हम अपने आपके country के लिए भी काफी अच्छा काम कर रहे है से लेट्स को लाँच करने के बाद में तो अब आपको वो कोई bulky device करने करना पड़ेगा या फिर अगर को फोन है जहां पर आपको inbuilt option मिलता है 360 का तो वो एक दम ऐसे कुछ बड़ा लंबा चोड़ा नहीं होगा यहाँ आपके normal phone जैसे ही दिखने भी लगेगा और यहाँ प यह option देखने को मिल जाएगा शायद बहुत ही जल्दी Galaxy Note 8 में भी rumors तो आ रही है बाकी देखो भी Samsung क्या तीर मारता है उस phone के साथ में लेकिन यह technology आज नहीं तो कल phones में तो आही जाएगी तो अगला update निकल के आ रहा है वो एक बहुत ही exciting news के बारे में है और यह आता है Pondhub की तरफ से जहाँ पर दोस्तों अभी जो आपका VR, AR वाला complete scene नहीं वो इतना इदर realistic हो रहा है कि यहाँ पर दोस्तों Pondhub ने अलाउंस कर दिया है कि जो Pondhub वीडियो हैं अगर आप देखते हैं उनको virtual reality में तो साथ में कुछ sex toys के साथ में उसको वो sync कर देगा जिससे अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे कुछ researchers की तरफ से जो यह कहते हैं कि हमारे पास में सिर्फ तीन साल है अगर समय रहते कदम नहीं उठाया climate change के ओपर जो हम अकाश में धूए चोड़ रहे हैं जो हम sea water को पूरा गंदा कर रहे हैं जो गर्मी इतनी फैलरी यह जो सारे काम हम कर रहे हैं जंगल कट रहे हैं तो उसको दोस्तों अभी ठीक करना ही पड़ेगा वरना आगे चाले कि जो हमारा future है वो sustainable नहीं होने वाला है तीन साल है भाई कदम उठालो वरना फिर देखो हम कहां किसके क्या मज़े लेंगे हम बात करते हैं 5G आगा 2020 में उडने वाली कारें होंगी हमारे पास में अपने आप कारें चलेंगी हवा में हम खुद parachute बनाके उतर जाएंगे बतानी क्या क्या वो सब चीज़े हम कहां कर पाएंगे अगर हमारे पास में धरती ठीक से होगी नहीं तो इसको ध्यान रखना सबसे जुरूरी बात है और उम ज्यादा अगर लाल हो गया तो मतलब भाई खतरनाक है और अगर एकदम हो गया purple या maroon इसका मतलब तो भाई यहां पे जीरा जो है वो बिल्कुल खत्रे से खाली नहीं है तो यह कमाल की address है हलां कि इसको normal इंसान पैन के नहीं हुमने वाला है लेकिन एक campaign के form में अगर आप लोगों को जागरूप करना चाते हैं अगर आप एक normally आडेल ने चाते हैं कि भाई आपके हवा की जो quality हो कैसी है दिल्ली में तब को मालूँ है ना audio में जलता रहता है बीच बीच बीचने कभी कभी तो यह एक अच्छा option हो सकता है इस चीज को नापने का तो अगला update निकल क्रीब 900 रुपे के असपास और बस बारिश कर से जना गया शाम ने लांच कर दिया चाता इंडिया में नहीं मिलेगा मिलेगा चाइना में ही और यह रंग बिरेंग दो चाते हैं बस अब शाओमी का चाता मतलब क्या उसके इंदर कुछ Bluetooth हो कानवे लाग के बात कर पाएं ब सब्सक्राइक पड़ने मत बुलिएगा क्योंकि मैं आपके रोजाना ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ फिलाल के लिए दोस्तों जैहिंद वन देमाचरम